सरकार की एक मुश्त योजना अगर बात की जाए गाजियाबाद में, तो गाजियाबाद में हमारे साथ बात करने के लिए चीफ इंजीनियर हैं। सर, विद्युत निगम की जो एक मुश्त योजना है वो गाजियाबाद में कितनी परवान चढ़ सकी है?
ये इसमें दो लाख चौदह हज़ार अड़तीस हमारा टारगेट था, उसमें से केवल पैंसठ हज़ार सात सौ उनतालीस लोगों ने लाभ लिया है। इसमें हमारा जो टारगेट था दो सौ सत्ताईस करोड़ का, उसमें से केवल जो जिन लोगों में ये रेवेन्यू आया है हमारा, ये केवल उनचास करोड़ आया है। जो पैंसठ हज़ार सात सौ उनतालीस लोगों ने लाभ लिया है, उससे उनचास पॉइंट दो दो करोड़ आया है केवल।
सर, अगर बात की जाए इस योजना की तो काफ़ी ये लाभदायक है उपभोक्ताओं के लिए, और उसके बावजूद भी देखा ये जा रहा है कि बहुत ही कम लोग इसका लाभ उठा पाए हैं। हालांकि सरकार की तरफ से अब इसे पंद्रह दिन के लिए और बढ़ा दिया गया, यानी कि पंद्रह जुलाई तक कर दिया गया है, पहले तीस जून तक था। तो उसके बावजूद भी आखिर इतने कम लोग इसका लाभ लेने क्यों आ रहे हैं, आखिर क्यों नहीं ज़्यादा लोग ले पा रहे हैं?
अब इसका हम लोग पूरा प्रचार प्रसार कर रहे हैं, लेकिन आप भी जो है इसको थोड़ा सा अपने एंड से इसका मैसेज दीजिए पब्लिक में कि लोग इसकी योजना का ज़्यादा से ज़्यादा लाभ उठाएं और जिससे कि ये बिजली विभाग भी मतलब उसका सुदृढ़ हो सके।
इस योजना के तहत अब तक कितना पैसा सरकार के खाते में आया, और आप अगर बात की जाए विद्युत निगम की?
हाँ, तो ये गाजियाबाद जोन का अभी तक जो पैसा आया है इसमें वो उनचास करोड़ आया है जी।
आना कितना चाहिए था?
आ, ये दो सौ सत्ताईस करोड़ था टारगेट हमारा, दो सौ दो सत्ताईस करोड़ आना चाहिए था।
क्या इस योजना को कोई पंद्रह जुलाई के बाद आगे बढ़ने की कोई संभावना है?
नहीं, माननीय ऊर्जा मंत्री जी ने एकदम साफ शब्दों में कह दिया है कि योजना पंद्रह जुलाई के बाद नहीं बढ़ेगी किसी भी कीमत पर। जिन जितने भी उपभोक्ता हैं जो भी लाभ लेना चाहते हैं वो निश्चित रूप से लाभ ले लें, इसके बाद फिर योजना नहीं बढ़ाई जाएगी। और इसलिए ये बड़ा गोल्डन चांस है पूरी पब्लिक के लिए कि अपना वो इसका लाभ ले लें, अदरवाइज तो फिर जो भी पेन ये वो होगा, फिर वो जो लाभ है उससे वंचित हो जाएंगे। वो जितना भी माफ़ी हो रही है वो माफ़ी नहीं मिलेगी, उस पर भी इंटरेस्ट लगेगा, वंचित हो जाएंगे उससे लोग।
बिल्कुल, अगर प्रदेश की बात की जाए तो जो ऊर्जा मंत्री हैं अब उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि जो योजना यानी कि जो उपभोक्ता हैं उनके लिए लेके आए थे, एक अच्छी योजना लेकर आए थे, और पंद्रह जुलाई तक का ही इसका अब समय है। अगर जिन लोगों ने इस योजना का लाभ नहीं लिया वो भी इस योजना का लाभ ले लें। अगर बात की जाए गाजियाबाद की, तो गाजियाबाद में बहुत कम लोग हैं जो इस योजना का अभी तक लाभ ले सकें। वहीं चीफ इंजीनियर बता रहे थे कि आपके माध्यम से, यानी कि वो कोशिश पूरी कर रहे हैं, लेकिन जो लोग हैं वो काफ़ी कम, अभी तक बहुत कम लोगों ने इस योजना का लाभ लिया है। तो यही कह कह सकते हैं कि गाजियाबाद में ये योजना अभी तक परवान नहीं चढ़ सकी है। हालांकि अभी कुछ दिन और बचे हैं। अब देखना यह है कि 15 जुलाई तक कितने लोग इस योजना का लाभ ले सकेंगे। गाजियाबाद से कैमरामैन सचिन कुमार के साथ ABP Ganga के लिए मैं शक्ति सिंह।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।